कि आप सब्सक्राइब को पता है हमारे स्टुटेंट्स के दुआरा कुछ कुछ ओन्राइन क्लास्स प्रवाइट कबाई लिए है कि आप सब्सक्राइब को पीछले वाली क्लास तरही रिविजन बता रहें था क्या अब जो हम लोग ने चेप्र जो पढ़ेंगी उसमें कोई प्रोब्रम ना हो तो रिविजन पी हम लोग आज का लोग ले रहे हैं वहाँ केपिटल लेटर्स और स्मॉल लेटर्स जो कि उसको बढू बोल सकते हैं हम को बहाँ ऑल और छोटे अक्षया वाले बढ़े अक्षया वाले बड चोटे lift सैन nut कि ये ह्यू दिश्दैक्टनिम्यारी ट्रवे किसी का बीच की जो हम राइट कर सकते हैं वाली राइट में उसका भी उज़ता है क्या आज अज अज अब जो रिकुनाइज करने वाले हैं वह है रेटू जैट अधिए पहचाने कि क्यों से होते हैं और उसको इनकी पहचान करेंगे तो चलो बद जो हम रोग रेड़ी है ना इसकी पहचान करने एक लिए तो हम स्टार्ट करने हैं अभी क्या आजार्टे करने हैं N, O, T, Q, R, S, T, U, V, J, N, X, Y, J, okay? A, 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 B, C, D, E, F, Z, H, I, J, A, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, B, W, X, Y, and Cher, and Cher. A, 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 Z, Capital Letters Repeat किया है. आप सभी बच्चों को इसको बार-बार लिखना है, repeat करना है, ताकि आपको Capital Letters की पहचाम हो सके. A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for wraps, H for hand, H for hand, I for ice cream, J for jar, K for kite, L for lion, L for monkey, N for nap, O for orange, P for peacock, Q for queen, R for roach, S for sun, T for tiger, U for umbrella, U for umbrella, V for wand, W for watch, X for x-ray, Y for yard, and Z for zebra, Z for zebra, Z for zebra, A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant, F for elephant, F for fish, D for grass, H for hand, I for ice cream, J for junk, K for kite, L for lion, L for lion, L for lion, L for monkey, L for nest, O for orange, P for peacock, Q for crab, Q for bean, Q for monkey, R for horse, S for horse, U for tiger, U for umbrella, वी फॉर्ड मैं डब्न फॉर्ड वाश एक्स फॉर्ड एक्स रे वाई फॉर्ड याँ एंड जैड फॉर्ड जैप्रा तो हमें अभी जो रिपीट क्या है वो बोल से लेटर्स थे कैपीटर लेटर्स बाड़े अक्षर वाले वर्ड जो हमें सब बड़े नजर आरे क्या आप किसी भी लेटर को स्मॉल लेटर्स के दिखाए देरें क्या आप वोगों को नहीं ना क्या नजर आरें सभी कैपीटर लेटर्स में जर आरें नेच्ट है स्मॉल लेटर्स नेस्स कोन सी लेटर राग्यां है इसमॉल लेटर चोटे छोटे चापे वाले बन चोटे जिसी चोटे चापे वाले बन जिसी कई हमें वीचवाली लाइमस के नज़राएंगे A, C, E, I, M, N, O, R ये भी बीच वाली रायन से नीचे की हो लिखा गया है P, Q, S, U, V, W, X, H ये कई हमें जो लेक्ट के नजर आ रहा है, बन नजर आ रहा है वो हमें बीच की रायन से भी राइट के हो नजर आएगे कई है जो उपरवाली रायन से राइट किया गया है, जैसे B, D, F, K, G, H तो बच्चे चलों हम आज इसमोल नेटर्स की पैचान परते है पहले हम लोग इसको रिपीट करेंगे, इसके बाद में राइट करना सीखेंगे, ओके फरस्ट, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, A, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, B, W, X, Y, J, यह यह वाई और चैर्ड, A, B, C, D, E, F, Z, H, I, J, A, K, L, M, N, O, P, Q, R, F, T, U, V, W, X, Y, J, यह तो ते हम आवाले कोल सी लेटर्स, इसे स्माल लेटर, चोटे, चोटे चाते वाले वाले रट, अब आप इनी को एक बार Capital Letters पिर से राइट करेंगे, आप भी बच्चों मेरे साथ अपनी नौट बूक में राइट करना स्टाट करेंगे, जैसे में राइट करूंगी तो आप भी नौट बूक में राइट करेंगे, ओके? पहला था हमारा Capital Letters, फस्ता Capital Letters, Capital Letters, first, A, B, C, B I, I, F, G, X, I, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, U, A, S, P, U, V, W, X, U, V, W, X, Y, Z, okay? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, okay? A, B, C, D, E, F, Z, H, I, J, K, L, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Next number is small letters. Small letters. Small letters. Small letters. You see? Small letters. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, U, V, W, X, Y, Z, U, V, W, X, Y, Z, U, V, X, Y, Z, तो, बच्चों, हमें अभी जो राइट किया है, आप इहीं को बार-बार राइट करोगी, ताकि आप अच्छे से पहचान सबूत कि किस्पों अच्छे से पहचान सबूत है? A, B, C, D E, F, G, H I, J, K, L M, L, O, P Q, R, S, T U, V, W, X, Y, K तो बच्चों हमने इस्मोल लेटर्स पे अच्छे से पहचान लिया और कैपिटल लेटर्स पे अच्छे से पहचान लिया उसके बाद में इस्मोल लेटर्स राइट करेंगे क्योंकि हम जब नेक्स्ट वीडियो में आएगे तो उसमें हम कुछ फ्यूशन्स डालेंगे जिसे कैपिटल लेटर्स में A, फिर missing B, A के बाद में कैपिटल लेटर्स के बाद में कौन सा होगा? एक्जाम्पल A फिर B, B के बाद में C B, Missing A, ऐसे हम कुछ फ्यूशन्स अगले फ्यूशन्स में राइट करेंगे आज के लिए हम पहले इसको बाद बाद राइट करेंगे कैपिटल लेटर्स को ताकि हम आच्छे से याद हो सके अगर फ्यूशन्स को किसी भी प्रकार पढ़ट हो तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं आप कमेंट बॉक्स की साहता से कमेंट करके आप हमें बता सकते हैं कि हमें गार इन स्मोल एकिस में यह प्रोब्लम है THANKYOU Have a nice day प्रॉड़ार 1.